नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सबों का BadaIndia YouTube channel पर। आज के सेशन में हम बात करेंगे गले की समस्या के बारे में। जैसे ही सर्दी का मौसम आता है, जैसे ही ठंड बढ़ने लगती है, काफी सारे लोगों को गले में समस्या होने लगती है। किसी को इन्फेक्शन हो जाती है तो किसी को गले में खराश हो जाती है, किसी का गला भारी हो जाता है तो कई सारे लोगों के tonsils फूल जाते हैं। ऐसे में हमें किन उपायों को करना चाहिए, किस प्रकार से अपने गले के रखरखाव और अपने गले को स्वस्थ रखने के लिए किन उपायों को करना चाहिए, इन सभी बिंदुओं पर आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे। प्यारे साथियों, मौसम बदल रहा है। ऐसे बदलते मौसम में गले की खराश कब आपको अपनी गिरफ्त में ले लेती है पता ही नहीं चलता। गले में दर्द और हल्की सूजन से हम परेशान हो जाते हैं। यही नहीं, अगर कोरोना महामारी के इस माहौल में हल्की भी खांसी हो तो डर का आलम बन जाता है। ऐसे में आप आसान और कारगर घरेलू नुस्खों की मदद से राहत पा सकते हैं। अगर आप भी इस बदलते मौसम में खांसी से परेशान हैं तो दवाओं की जगह प्राकृतिक घरेलू उपचार कर सकते हैं। आइए हम आपको बताते हैं कि अगर गले में खराश या खांसी हो तो आप किन घरेलू उपायों को अपनाएं और राहत पाएं। सबसे पहले नंबर पर हम उपाय बताने जा रहे हैं नमक वाले गुनगुने पानी से गरारा। गले में अगर खराश हो तो नमक के गुनगुने पानी से गरारा करना काफी पुराना उपाय है। दरअसल नमक में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो गले की खराश को आसानी से दूर कर सकता है। इसके लिए आप एक गिलास गुनगुने पानी में एक चम्मच नमक मिलाएं और दिन में 3 से 4 बार गरारे करें, आपको राहत मिलेगी। दूसरा उपाय है हल्दी वाला दूध। गले की खराश में दूध में हल्दी मिलाकर पीना काफी लाभकारी होता है। यह गले में दर्द को भी ठीक करता है और आराम पहुंचाता है। हल्दी के दूध को प्राकृतिक एंटीबायोटिक गुण होते हैं। हमारा तीसरा उपाय है हर्बल चाय। आप एक गिलास पानी में एक टुकड़ा अदरक, दालचीनी 10 मिनट तक उबालें और पानी को दिन में 3 से 4 बार पिएं, आपको राहत मिलेगी। चौथा उपाय है शहद का प्रयोग। एक गिलास गर्म पानी में एक चम्मच शहद और नींबू का रस मिलाकर दिन में 3 बार पीने से सूखी खांसी से आराम पाया जा सकता है। और हमारा पांचवा उपाय है सेब का सिरका।
गले की खराश से जन्मे बैक्टीरिया को खत्म करने में सेब का सिरका काफी फायदेमंद होता है। एक चम्मच एप्पल विनेगर को अपनी हर्बल चाय में मिलाकर पीने से और एक चम्मच विनेगर को ही पानी में मिलाकर गरारे करने से खांसी की समस्या भी ठीक हो सकती है। हमारा आज का छठा उपाय है लौंग। लौंग को पानी में डालकर थोड़ी देर उबाल लें। उसके बाद इस पानी से गरारा करने से आपके गले की सूजन खत्म हो जाएगी। साथ ही आपके गले में जो दर्द हो रही है उसमें भी आपको काफी राहत मिलेगी। आप चाहें तो लौंग के साथ आप इसमें काली मिर्च और दालचीनी भी डाल सकते हैं, जो बेहद फायदेमंद और कारगर सिद्ध होती है। प्यारे साथियों, आज के सेशन में हमने जाना कि गले के समस्या को किस प्रकार से ठीक किया जाए और रख रखाव कैसे किया जाए। अब इस बिंदु पर बात करते हैं। रख रखाव के लिए ठंड के मौसम में आप ठंडे पानी को पीने की बजाय आप गर्म पानी यानी गुनगुने पानी का ही इस्तेमाल करें। ठंडा भोजन करने से बचें और अपने गले को गर्म कपड़े से ढककर रखें। अधिक चिल्लाकर बोलने से बेहतर है कि आप अपनी वाणी में मधुरता लाएं, अर्थात आप धीरे धीरे बात करें। इससे आपके गले पर प्रभाव नहीं पड़ेगा और आपका वोकल कॉर्ड स्वस्थ रहेगा। यदि आपका वोकल कॉर्ड स्वस्थ रहेगा तो आपके गले में दर्द नहीं होगी और आपके गले में यदि ठंड नहीं लगेगी तो आपका गला कभी बीमार नहीं पड़ेगा। दोस्तों, यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। साथ ही अपना परामर्श कमेंट में अवश्य लिखिएगा और अपने सगे संबंधियों दोस्तों को यह वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि सबको लाभ मिल सके। धन्यवाद।